हलो दोस्तो मैं हूँ सोहं प्रोफेशनल कीबोर्डेस्ट एंड परफॉर्मर दोस्तो आज हम देखेंगे CTX9000 का रिदम कंट्रोलर याने कि रिदम कंट्रोलर जो पैनल है वो कैसे एक्सेस होता है कैसे ऑपरेट होता है और उसका यूज क्या है तो आईए शुरू करते हैं आज का वीडियो हलो दोस्तो आज हमारे सामने है CTX9000 in कीबोर्ड और आज की वीडियो में हम देखने वाले है रिदम कंट्रोलर कैसे ऑपरेट किया जाता है पिछले वीडियो में हमने देखा था कि तोन कैसे एक्टिवेट करे और रिदम कैसे ऑपरेट करे आज हम रिदम ऑपरेट करने के रिदम कंट्रोलर यह क्या ओप्शन है और अब यह कैसे वर्क होता है आज हम देखेंगे तो आईए दोस्तों शुरू करते हैं अभी मैं रिदम का फोल्डर दबाता हूं और कौन सा भी एक रिदम चूज करता हूं समझो मैंने बी एक्टिवेट है तो मैं बी का ही 8-bit वाला रिदम यूज करता हूं फोल्डर में मेरे सामने अभी 8-bit है 022 और उसका टेम्पो है 120 अभी दोस्तों यह है टेम्पो का बटन राइट हैं में दिया हुआ है यहां से हम टेम्पो कम कर सकते हैं यानि कि डाउन एरो और यहां से टेम्पो बढ़ा सकते हैं यानि कि अप एरो यह सेम फंक्शन हम नियूमरीक की से भी आउपरेट करते हैं समझो अभी टेम्पो है 118 और मुझे डिरेक्टली 150 करना है तो मैं इतने बार दबाना बटन नहीं चाहूंगा तो उसके बज़े मैं डिरेक्ली 150 प्रेस करूंगा तो मेरा टेम्पो 150 में सेट हो जाएगा तो आ टेम्पो मैंने अभी सेट किया है थोड़ा सा मैं कम कर देता हूँ यानि कि आपको समझ में भी आ जाएगा तो उसका टेम्पो मैं 100 रखता हूँ रिदम कंट्रोलर में यह पहले इंट्रो दिया हुआ है इंट्रो यानि कि कुछ लूप्स का कंपनी ने प्रिसेट रिदम स् यह स्टार्ट का बटन है यह हमारा रिदम डिरेकली शूरू होता है लेकिन अगर हम कुछ इंट्रोड़क्टरी साउंड चाहते हैं तो कंपनी ने इंट्रोडक्शन का एक बटन डिया हुआ है वह हम दबाएंगे तो उसका इंट्रोडक्शन शूरू होजाएगा याने कि 16 bits का उन्होंने एक loop दिया हुआ है ये loop से rhythm automatically शुरू हो जाता है ये function हम chords play करते वक्त बहुत ही अच्छे तरीके से use कर सकते हैं याने कि किसी किसी गानों में कुछ introductory sound नहीं रहता directly गाने शुरू हो जाते हैं तो उसके लिए rhythm play करना difficult हो जाता है इसलिए हम ये intro का button प्रेस करके एक introduction यूज़ कर सकते हैं बाद में ये variations के options दिये हुए हैं याने कि अगर मैं rhythm लगाता हूँ तो उसका एक variation आ जाएगा ये मुझे variation मिलता है ऐसा ही second variation भी दिया हुआ है ये इसा third variation दिया हुआ है ये fourth variation दिया हुआ है तो ये चार variations है एक intro है और जैसे intro है वैसा ending भी दिया हुआ है तो अगर समझो ये हमारा rhythm शुरू है अगर हम end का button डबाते हैं तो जैसे automatically rhythm शुरू हुआ था वैसे automatically वो stop भी हो जाएगा तो आईए press करके देखते हैं क्या होता है देखा दोस्तों ये end दबाने के बाद वो automatically कुछ loop के बाद वो stop हो गया है मुझे stop करने के जरूरत नहीं पड़ी तो ये हम use कर सकते हैं हम हमारा गाना कब रुकना चाहते हैं या फिर हम हमारा गाना playing हम जो गाना बजा रहे हैं वो हम कब रुकने वाले हैं उसके हिसाब से calculate करके आपको ये button दबाना पड़ेगा ताकि आपका गाना end होते वक्त automatically rhythm बंद हो जाएगा नहीं तो फिर आप manually भी उसको प्रेस करके rhythm बंद कर सकते हैं stop कर सकते हैं तो ये basic introduction है basic feature है तो आप use करके देखिए आप कौन सा भी इदर rhythm लगा सकते हैं कौन सा भी rhythm लगा के ये सब panels operate करके देखिए ये सब buttons operate करके देखिए तो आपको समझ में आएगा कि कौन से rhythm में क्या-क्या inट्रोज है किस गाने के लिए वो use हो सकता है और उसके variations हम कब use कर सकते हैं दोस्तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि variations का mostly use कुछ lines changing के लिए होता है दोस्तो समझो मैं एक गाना बजा रहा हूँ और उसके lines में कुछ changes है तो वो change दिखाने के लिए ये variation use होता है याने कि सामने वाले को सुनने वाले को ये समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे lines change हो चुकी है गाने की तो वैसे दोस्तो आप ये उसका use कर सकते हैं जैसे हम तबला में तोड होती है वैसे ही variations उसको बोला जाता है वो variations यहाँ पे दिये हुए है तो दोस्तो ये आप operate करके देखिए और मुझे जरूर feedback देजिए